सुप्रभात मैं मयूरी सिर्वास्तव आप सभी का स्वागत करती हूँ जिसमें गुरुजी सभी राष्यों का दैनिक भवी शपलतों बताती हूँ समथी फोन पर आपके समस्याओं के सतीक समधान भी प्रदात करते हैं यदि आपकी भी है कोई समस्या और चाहते है उसका समधान तो कॉल कीजिए हमारे टीवी स्क्रीन पढ़ दिये मोबाइल दंबर पर और ले आईए अपने चेहरे को पुस्कारे तो चलिए सबसे पहले जानते हैं जोतिश डॉक्टर आचार तुशारा बास से कैसा है आज का दिन काली कल्यान कारी आप सभी में स्थित इश्वरी शक्ति को प्रणाम आज वैशाक मास की प्रतिपदा तिथी है और आज से वैशाक मास आरंब हो गया है शुक्र की होरा में सूर देव उदै हुए है अता आज शुक्रवार है चंद्रमा तुला राशी और चित्रा नक्षत्र में हैं जो अपराहन एक बचकर 33 मिनट पर स्वाती नक्षत्र में प्रिवेश करेंगे कल यानी 6 अपरैल को शुक्र के राशी परवर्तन अर्थात मेश राशी से व्रशब राशी में आने का प्रभाव आज से कुछ राशियों पर दिखाई देने लगेगा गुरुजी से आज की दिन की जानकारी के बाद आएए अब जानते हैं मेश ब्रिशब और मिथुन राशियों के लिए क्या कह रहे हैं आज किसी तारे मेश राशी आज के लिए धन से जुड़ा लेन देन करने से बचें आज सूरियास के बाद आप घर में रहें तो आपके मानसिक और शारीरिक स्वास्त के लिए अच्छा रहेगा सफेद रंग अंक साथ और उत्तर दिशा से आज कश्ट हो सकता है इनसे बचने का प्रियत्म करें साएं साथ बजे से रात्री नौ बजे के मद्ध विशेश साउधानी बढ़तें आज के दिन को सफल बनाने के लिए और सभी बाधाओं से बचने के लिए ये रक्षा कवच अपनाईए दाहिने हाथ में एक गिलाज जल लेकर ओम गम इस मंत्र को ग्यारा बार पढ़ें और उस जल को पी जाएं पूरा दिन अच्छे से बीट जाएगा वरशप राशी आज के लिए धन आजीवका से जुड़े काम बनेंगे परिवार में तनाव हो सकता है अता कठोर वानी से बचें घर में बिजली के उपकरणों का ध्यान रखें आज के दिन लाल, गुलाबी, अंक नौ तथा दक्षन दिशा कष्ट देने वाले रहेंगे शाम पाँच बजे से साड़े पाँच बजे के मध्ध विशेश साउधानी बरते हैं आज आपका दिन अच्छे से बीते, इसके लिए इस रख्षा कवच का उपाए अपनाएं अपने दाहिने हाथ में एक गिलाश जल लेकर ओम श्रीम इस मंत्र को ग्यारा बार पढ़ें और उस जल को पी जाएं दिन बहुत अच्छा बीतेगा मिथुन राशी आज वैशाक मास के पहले दिन से खर्चों को सीमित करना आरम कर दें अन्था पूरे महिने धन की कमी बनी रह सकती है आज अपने बच्चों के साथ समय अवश्यबत बिताएं उन्हें आपके भावनात्मक सहयोग की आवशक्ता पढ़ेगी आज के दिन सुनहरे रंग, अंक साथ और वायव्य दिशा से कष्ट हो सकता है दोपहर बारा बजे के आसपास के समय थोड़ी सावधानी रखें आज के दिन को सफल बनाने के लिए और सभी बाधाओं से बचने के लिए इस रक्षा कवच को अपनाएं दाहिने हाथ में एक गिलास में जल लेकर ओम भाम इस मंत्र को ग्यारा बार पढ़ें और उस जल को पी जाएं दिन की समस्त बाधाएं दूर हो जाएंगी गुरुजी करक सिंग कन्या राशी वालों का कैसा रहेगा आज का दिन और क्या उपाई करने से उन्हें मिलेगा आज की दिन का पूर्ण लाब हमारे दर्शकों को बताएं करक राशी भाग आज आपके साथ है किन्तु अपनी वानी को सौम में बनाए रखें कला के एक शेत्र में किसी विशेश उपलब्धी प्राप्ती की योग है कार शेत्र में उच अधिकारी से प्रशंसा मिलने की संभावना है आज के दिन भूरे काले रंग अंक चार और आगने दिशा से कष्ट हो सकता है पूरवहन नौ बजे से दोपहर एक बजे के मद्ध विशेश साउधानी रखें और आज के दिन को सफल बनाने के लिए और अपनी सभी बाधाओं से बचने के लिए इस रक्षा कवश्च के उपाय को अपनाएं दाहिने हाथ में एक गिलास जल लेकर ओम नमाह इस मंत्र को ग्यारा बार पढ़ें और उस जल को पी जाएं दिन अच्छा बीतेगा सिंग राशी आज के दिन कारे छेत्र में बदलाव की इस्तिती बन सकती है धन से जुड़े कारियों में बाधा बनी रहेगी किन्तु किसी संपत्ती से जुड़े मामले में आपको आज लाब हो सकता है आज नीले रंग अंक आठ और पच्शिम दिशा से कष्ट हो सकता है दोपहर तीन बजे से चार बजे के मध्ध विशेश साउधानी रखें दाही ने हाथ में एक गिलास जल लेकर ओम रम इस मंत्र को ग्यारा बार पढ़ें और उस जल को पी जाएं दिन अच्छा बीतेगा कन्या राशी आज आपका भाग्य बलवान है जिस कार को करना चाहेंगे वो पलक जपकते हो जाएगा आज के दिन किसी विशेश कार का आरंब करना अच्छा रहेगा आज नारंगी रंग अंक तीन और उत्तर दिशा से कष्ट हो सकता है इसलिए साउधान रहें दोपहर एक बजे से तीन बजे के मध्ध विशेश साउधानी रखें आज के दिन को सफल बनाने के लिए और बाधाओं से मुक्ति के लिए इस रक्षा कवच के उपाए को अपनाएं दाहिने हाथ में एक गिलास जल लेकर ओम एंग इस मंत्र को ग्यारा बार जपें और उस जल को पी जाएं दिन की समस्त बाधाएं दूर हो जाएंगी तुला व्रिशेक और धनुराशी वालों के जीवन में आज क्या है नया जानते हैं कुरुजी से तुला राशी आज के दिन अपने स्वास्त का विशेश ध्यान रखें घर में आए किसी अत्ति का अपमान करना आज कस्टों को बढ़ा देगा साएं चार बजे के आसपास विदेश से कोई शुब समाचार प्राप्त हो सकता है आज के दिन पीला रंग अंक आठ और पश्शिम दिशा कष्ट देने वाले हो सकते हैं दोपहर एक बजे से देड़ बजे के मद्ध विशेश सावधानी रखें आज के दिन को सफल बनाने के लिए और अपनी बाधाओं से बचने के लिए इस रक्षा कवच को अपनाएं दाहिने हाथ में एक ग्लास जल लेकर ओम शम इस मंत्र को ग्यारा बार पढ़ें और उस जल को पी जाएं दिन अच्छा बीतेगा व्रश्यक राशी आज सुबे से ही आपका मन किसी भै से ग्रस्त हो सकता है आत्म बल्की कमी महसूस होगी और आफिस में मन नहीं लगेगा आज के दिन को सामान तोर पर गुजरने दें कुछ अनुहोनी नहीं होने जा रही आज के दिन हरे रंग अंक एक और पूर्व दिशा से कष्ट हो सकता है पूर्वहन नौ बजे से दोपहर बारा बजे के मद्ध विशेश सावधानी रखें आज के दिन को सफल बनाने के लिए और सभी बाधाउं से बचने के लिए इस रक्षा कवच के उपाय को अपनाएं दाहिने हाथ में एक गिलाज जल लेकर ओम धम इस मंत्र को ग्यारा वार पढ़ें और उस जल को पी जाएं दिन की समस्त बाधाएं दूर हो जाएंगी धनो राशी आज के दिन किसी प्रॉपर्टी में आप निवेश कर सकते हैं मित्रों का बहुत अधिक सयोग आज आपको नहीं प्राप्त होगा घर में मंदिर स्थान पर आज कोई छेड़ छाड़ ना करें आज के दिन लाल रंग, अंक दो और इशान दिशा से कष्ट हो सकता है प्राता साथ बजे से दस बजे के मध्ध विशेश साउधानी रखें आज के दिन को सफल बनाने के लिए और सभी बाधाओं से मुक्ती के लिए इस रक्षा कवच को अपनाएं दाहिने हाथ में एक गिलास जल लेकर ओम रिम इस मंत्र को ग्यारा बार पढ़ें और उस जल को पी जाएं दिन बहुत अच्छा बीतेगा और अब बात करते हैं गुरुजी से मकर कुम्ब और मीन राशी वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा मकर राशी धन संचय के लिए आज अच्छा दिन सिद्ध होगा पूरे दिन आप स्वयम को प्राकर्मी बनाए रखेंगे किन्तु सूर्यास के बाद अचानक से सर्दी त्यादी से पीडित हो सकते हैं आज के दिन चान्दी जैसे रंग अंक पाँच और दक्षिन दिशा से कष्ट हो सकता है दिन के ग्यारा बजे से एक बजे के मध्ध विशेश सावधानी रखें आज के दिन को सफल बनाने के लिए और बादाओं को दूर करने के लिए इस रक्षा कवच को अपनाएं दिन की समस्त बाधाएं दूर हो जाएंगी कुम्भ राशी, कार शेत्र में आज आप प्रत्याशित सफलता सम्मान आपको प्राप्त हो सकता है किन्तु अपने से ठीक नीचे पद के किसी व्यक्ति से सावधान रहें विद्यार्तियों के लिए आज दिन ठीक नहीं जाएगा पूजा पाठ से आज मन आपका दूर रह सकता है आज के दिन वैंगनी रंग, अंक दो और पूर्वोत्तर दिशा से कष्ट हो सकता है दिन के बारा बजे तक आज विशेश सावधानी रखें आज के दिन को सफल बनाने के लिए और बाधाओं को दूर करने के लिए इस रक्षा कवच के उपाए को अपनाईए दाहिने हाथ में एक गिलाज जल लेकर ओम रीम इस मंत्र को ग्यारा बार पढ़ें और उस जल को पी जाएं दिन अच्छा बीतेगा मीन राशी आज का दिन आपके कुछ कश्टों को बढ़ा सकता है धन और विलासिता के साधनों की हानी संभव है गले में पीडा रहेगी ठंडी चीजों के सेवन से बचें अपना वाहन आज किसी को ना दें आज के दिन सफेद रंग अंक साथ तथा पश्चिम दिशा से कश्ट हो सकता है रात्री नौ बजे से साड़े दस बजे के मद्ध विशेश साउधानी रखें आज के दिन को सफल बनाने के लिए और सभी बाधाओं से बचने के लिए इस रक्षा कवच उपाय को करें दाहिने हाथ में एक गिलास में जल लेकर ओम लम इस मंत्र को 11 बार पढ़ें और उस जल को पी जाएं दिन बहुत अच्छा वीतेगा और आज की विशेश बात में हम गुरु जी से जानेंगे अगर आपके बच्चे का लिखने पढ़ने में मन नहीं लग रहा है तो क्या कुछ उपाय करना चाहिए देखिए बच्चों का मन पढ़ाई लिखाई में ना लगना ये आज कल की प्रमुक समस्या होती जा रही है हर माता पिता यही कहते पाय जाते हैं कि हमारा बच्चा सही से पढ़ता नहीं या पढ़ता तो है पर उसे कुछ याद नहीं रहता और इसके लिए वो एक ये कारण बताते हैं कि हर समय ये इंटरनेट पर लगा रहता है सोशल मीडिया पर लगा रहता है और बच्चा टीवी मोबाईल में इतना मन लगाए रहेगा तो उसका पढ़ने में मन क्यों लगेगा किन्तु इस समस्या का सबसे महतपूर कारण कुछ और भी है इसके लिए हमें सभी बच्चों की एक सामान प्रवत्ती समझने की आवशकता है और वो प्रवत्ती है उनकी चंचलता बच्चपन और चंचलता एक दूसरे के परियाए कहे जा सकते हैं कुछ बच्चे शरीर से चंचल होते हैं तो कुछ मन मस्तिश्क से हमें उनकी इस चंचल उर्जा को दिशा दिखाने की आवशकता है यहीं पर जोतिश हमारा बहुत अच्छा मार्ग दर्शन कर सकता है मेश, सिंग और धनू राशी वाले बच्चे खेल कूद, भाग दोड करने वाले, परिश्रम को महत्व देने वाले होते हैं और यदि उन्हें खेलने और परिश्रम के अवसर नहीं प्राप्त होते तो उनकी अत्यधिक उर्जा उन्हें एक इस्थान पर बैठ कर पढ़ने ही नहीं देती तो यदि आपका बच्चा इन तीन राशियों में से किसी भी एक राशी का है और उसे आप अच्छे से पढ़ते हुए देखना चाहते हैं तो उसे खेलने कूदने और श्रम के अवसर उपलब्द कराएं बच्चा मन से पढ़ाई करने लगेगा व्रशब, कन्या और मकर राशी वाले बच्चे उपर से शान्त दिखते हैं किन्तु इनका मस्तिश्क बहुत सक्री होता है और इन्हें अपनी वानी के द्वारा अपनी शमता का प्रदर्शन करना बहुत पसंद होता है इससे इनकी शान्त उर्जा जागरत होती है यदि आपका बच्चा इन राशियों का है तो उसे उसके दिमाग के अनुसार कुछ क्रियात्मक करने और कहने की छूट दें ऐसा करने देने से उसका मन पढ़ाई लिखाई में अच्छे से लगने लगेगा मिथुन, तुला और कुम्ब राशी वाले बच्चे एक दिन शान्त बैठेंगे तो किसी दिन अत्यधिक सक्रिये दिखेंगे ये शीगरता से किसी एक बिंदू पर एक बार में निर्णाय नहीं कर पाते इनकी उर्जा दोलन करती रहती है इन्हें पढ़ने के लिए, इस्थिर करने के लिए अनुलोम, विलोम, प्राणायाम करने की ओर प्रेरित करना चाहिए और प्रतिदिन थोड़ी देर संध्याकाल में सैर कराना बहुत आवश्यक है और अब करक, व्रशिक और मीन राशी वाले बच्चे ऐसे बच्चों को घूमने का बहुत शौक होता है घर से बाहर रहने पर ये उस्सा से भरे रहते हैं किन्तु घर में बस ये मानसिक श्रमिक जैसे होते हैं इन्हें किताबे पढ़ना और लिखना अच्छा लगता है किन्तु साहित के अत्यधिक अध्यन के कारण ये अपने कोर्श की पढ़ाई करने से दूर हो जाते हैं इसके लिए क्या उपाय करें? इसके लिए सबसे अच्छा उपाय है इनके पढ़ने के इस्थान पर जल से भरा पात्र रख देना चाहिए और इन्हें प्रतदिन जल का सेवन प्रचुर मात्रा में कराना चाहिए ऐसा करने से ये बच्चे पढ़ने में मन लगाने लगते हैं अभी के लिए गुरु जी की भविश्वानी में इतना ही कलाव सफिर होगी मुलाकात तब तक के बने रहे व्रायम टीवी के साथ नमस्ता काली कल्यान कारी कुछ पाव पुष्पा आप देख रहे हैं प्रायम टीवी